हिंद गुरु एक ऐसा नाम जो हिंदुस्तान में अलग अलग जगह जाना और पहचाना जा रहा है। दो साल की मेहनत नूर नवाज साहब की देश के अलग अलग हिस्से में गूंज रही है। ये जिस क्लासरूम में हम बातचीत कर रहे हैं, यहाँ उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात से अलग अलग जगह से बच्चे आकर पढ़ रहे हैं। खासकर लड़कियों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त इंतज़ाम किया गया है। हम बच्चों से बातचीत करेंगे और जानने और समझने की कोशिश करेंगे। ऐसे दौर में जब माँ बाप अपने बच्चों को घरों से नहीं निकालते, नूर नवाज साहब की मेहनत ही है कि पेरेंट्स ने उन पर भरोसा किया और हिंद गुरु को एक बड़ा नाम बहुत कम समय में दिया। हमारे साथ बिहार की बच्चियां होंगी, यूपी की होंगी, गुजरात की होंगी, झारखंड की लड़कियां होंगी। हम उनसे बातचीत करते हैं कि वो यहाँ कैसे पहुँची। बच्चा, आप पहले अपने बारे में बताइए कि आप किस स्टेट से हैं और यहाँ आके कैसा लग रहा है। बहुत ईमानदारी से इस सवाल के जवाब को दीजिएगा।
मेरा नाम ज़ोया है और मैं बिहार से आई हूँ और मैंने इसका मतलब गूगल पे देखा था और मैं यहाँ पे इसलिए इतना फ्री रहती हूँ। सुबह नौ से दो बजे तक क्लास रहता है, फिर कैंटीन से लंच करते हैं, उसके बाद ढाई बजे से कंटिन्यू सात बजे तक यहाँ पे एकदम टीचर्स अवेलेबल रहते हैं लाइब्रेरी में। सारे टीचर एक एक डाउट बताते हैं, एक एक टॉपिक समझाते हैं और टेंशन फ्री पेरेंट्स को भी रहता है कि बहुत अच्छे माहौल में है और इनफैक्ट मैं संडे को भी आकर यहाँ पे पढ़ती हूँ। तो यहाँ पे बहुत अच्छा माहौल है एक एक यहाँ पे फैकल्टी बहुत अच्छे हैं, टीचर्स लोग बहुत अच्छे हैं। एक एक बच्चे को डाउट बताते हैं, वीक हो, एवरेज हो, कोई से भी बच्चे हो।
हमने कोशिश की कि तस्वीरों को आप तक पहुंचा सके और पेरेंट्स को पूरा भरोसा दिला सके कि यहाँ पर आने के बाद कहीं ना कहीं बच्चे कामयाब हो सकते हैं। सबसे जो बड़ी बात है इस कैंपस की, यहाँ पर गर्ल्स के लिए स्पेशल इंतज़ाम किया गया है और कोशिश की गई है कि यहाँ पर लड़कियों को सारी फैसिलिटीज़ दिया जाए। यहाँ पर बिहार से मैंने आपको बताया, और भी बच्चों से बातचीत करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। बेटा, आप बताइए कैसा लग रहा है यहाँ पर, कब आप यहाँ पे आई हैं?
जी, मैं दो तीन मंथ्स पहले आई थी यहाँ पर और मैंने अपने रिलेटिव से सुना था कि ये कोचिंग बहुत अच्छा है, तो मैं यहाँ पर डेमो के लिए आई एंड सब टीचर्स बहुत, फैकल्टीज़ बहुत अच्छी हैं, सारे टीचर्स बहुत कोऑपरेटिव हैं एंड इन्वायरमेंट तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मतलब मैं शाम के सात आठ बजे तक यहाँ पर रुकती हूँ और उसके बाद घर जाती हूँ और डिस्टेंस भी बहुत पास है, मेरा घर पास में ही है, तो डिस्टेंस ट्रैवलिंग का भी कोई टेंशन नहीं है, आराम से पढ़ती हूँ यहाँ पे। लंच वगैरह लेके आती हूँ, बाकी कैंटीन अवेलेबल है ऑलरेडी, अगर आप लंच लेके नहीं भी आते हैं तो कैंटीन्स वगैरह सब कुछ है, बहुत अच्छे से पूरा माहौल है और टीचर्स भी बहुत अच्छे हैं। अगर वीक स्टूडेंट है तो उस पर बहुत फोकस किया जाता है और स्ट्रांग है तो फिर तो अच्छी बात है। सब
अच्छा, क्लास का टाइमिंग क्या है आप लोगों का, क्लासेस वगैरह कब होती
मॉर्निंग नाइन थर्टी से लेकर टू टेन तक होता है इवनिंग।
हैं? यहाँ बच्चे, ये लाइब्रेरी है बच्चों के लिए और बच्चे लाइब्रेरी में अपने पढ़ रहे थे, तो मैंने यहाँ पर आकर ये कोशिश की है कि उनके ओपिनियंस को जान सके। Thank you for watching Plasma News.